नमस्कार, मॉर्निंग न्यूज में आपका स्वागत है। नमस्कार, मालिकों से 4 करोड रुपे मिले थे। उन्होंने ये रकम फरजी कंपनियों के जरिये डोनेशन के रूप में अपने ट्रस्ट में ट्रांसफर कर दी। माते से लगाया। उन्होंने कहा कि मैंने सपने में भी कभी कलपना नहीं की थी कि गाउं के मेरे जैसे एक सामान निबालक को देश के सरवोच पद के डायत्वन निर्वहन का सौभागी मिलेगा। पिछले कई महिनों से चीन से जारी तनाव के बीच रक्षा मंतरी राजनाच सिंग रविबार कुल लद्धा के तीन दिन के दौरे पर हैं। सबसे पहले बे लेह पहुचे जहां उन्होंने पूर्वसैनेकों से मुलाकात की इस दौरान उन्होंने कहा कि हमारी सेना के जवानों पूर्वसैनेकों के प्रती प्रधानमंतरी नरेंद्रमोदी के दिल में कितना सम्मान है ये बताने की जरूरत नहीं है। 30-40 वर्षों से One Rank One Pension की समस्या चली आ रही थी नरेंद्र मोधी ने प्रधानमंत्री बनते ही One Rank One Pension की मांग को पूरा किया है लद्दाख दोरे पर राजनात बॉर्डर रोड्स और्गनाइजेशन मतलब बी आरो के इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट का उद्गाटन करेंगे जम्मू एरफोर्स स्टेशन के टेकनिकल एरिया के पास धमाका होने से एरफोर्स के दो जवानों को हलकी चोटे आई है यहां पांच मिनिट के अंतराल पर दो ब्लास्ट हुए पहला ब्लास्ट परिसर की बिल्डिंग की चट पर और दूसरा नीचे हुआ विस्वोर्ट करने के लिए दो ड्रोन इस्तमाल किये गए थे हमलावरो का पता नहीं चल पाया है लेकिन आशंकाय जताए जा रही है कि विस्वोर्ट वाले इलाके में खड़े हुए एरक्राफ्ट उनके निशाने पर थे जम्मू कुश्मीर के DGP दिलबाग सिंग ने घटना को आतंकी हमला करार दिया है उन्होंने कहा कि पुलस और IAF के साथ अन्य एजिंसिया भी मामले की जांच कर रही है ब्लास्ट की जांच के लिए NIA की टीम भी पहुँची है पैरिस में चल रहे आर्चरी के वल्लकप स्टेज 3 टोर्नमेंट में भारत ने रविवार को तीन गोल्ड मेडल जी दे टोर्नमेंट में देश के नाम अब तक चार स्वन्ण पदक हो गए हैं दीपिका कुमारी ने एक दिन में देश को तीन गोल्ड दिलाए पहले उन्होंने पती अतनुदास के साथ मिलकर मिक्स्ट एवेंट में गोल्ड पर निशाना साधा ये पती-पत्नी की जोड़ी उलम्पिक के लिए पहले ही क्वालिफाय कर चुकी है दोनों से मेडल की भी बहुत उमीद है इसके बाद दीपिका के नेतरत्व में ही भारतिय महिला रिकर्व टीम ने गोल्ड जीता टीम एवेंट में भारत ने मेक्सिको को 5-1 के साथ आसान शिकस्त दी भारतिय टीम में दीपिका के अलावा अंकिता भगत और कमॉलिका बारी शामिल रही ये तो थी प्रमुक खबरें अब फटाफट कुछ हेडलाइन सुन लीजे भारतिय महिला क्रिकेट टीम की ओपनर शैफाली वर्मा ने रविवार को इतिहास रच दिया है 17 साल और 13 सु दिनों में क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट यानि टेस्ट, वन डे और टी ट्वेंटी में डेब्यू करने वाली सबसे कम उम्र की खिलाडी बन गई देश में करोना के डेल्टा प्लस वेरियंट के बढ़ते मामलू के बीच, बच्चों के लिए टीके की तैयारियां तेज हो गई हैं अगस्त की शुरुबात में 12 से 18 साल के बच्चों को टीका लगना शुरू हो सकता है भारत में ट्विटर की ओर से अपॉइंट किये गए ग्रिवांस ओफिसर ने नियुक्ती के एक हफ़ते बाद ही अपना पद छोड़ दिया है ग्रिवांस ओफिसर की नई IT नियमों के तहत नियुक्ती की गई थी उनका काम यूजर की शिकायते सुनना है अब बात उन इवेंट्स की जिन पर आज हमारी नजर रहेगी दिल्ली में आज से जिम और योग संस्थान 50 फीसदी शमता के साथ खोले जा सकेंगे दिल्ली एम्स में दो से छे साल के बच्चों पर को वैक्सीन का ट्रायल शुरू किया जा सकता है जानिये आज के दिन इतिहास में क्या हुआ भारत के संधर्ब में 2012 में तीन दशक से पाकिस्तान की जेल में बंद सुरजीत सिंग को पाकिस्तान ने भारत को सौपा सुरजीत पर पाकिस्तान ने जासुसी का रोप लगाया था 2009 में भारत की अलग-अलग शेहरों में सम लैंगिक्ता को लीगल करने के लिए गे प्राइड परेड का आयोजन किया गया देश भर में मौनसून आ चुका है तो आईए जान लेते हैं कुछ प्रमुक शेहरों में कैसा रहेगा आज मौसम मुंबई में अधिक्तम तापमान 32 डिग्री रहेगा और बादल के साथ हलकी बारिश के आसार है भुपाल में अधिक्तम तापमान 35 डिग्री रहेगा और यहां तेज हवा के साथ हलकी बारिश हो सकती है राइपुर में अधिक्तम तापमान 36 डिग्री रहेगा यहां रुक रुक कर बारिश के आसार है राची में अधिक्तम तापमान 32 डिग्री रहेगा और यहां गरत चमक के साथ बारिश हो सकती है पटना में अधिक्तम तापमान 33 डिग्री रहेगा और बादलों के अलावा तेज हवा संग बारिश के आसार है लखनाओ में अधिक्तम तापमान 37 डिग्री रहेगा और यहां बादल चाय रहेगे शिमला में अधिक्तम तापमान 27 डिग्री रहेगा और आस्मान बादलों से घिरा रहेगा चंडीगड में अधिक्तम तापमान 38 डिग्री रहेगा और बादल चाय रहेगे दिल्ली में अधिक्तम तापबान 40 डिग्री रहेगा और यहां बादल चाये रहेंगे जैपुर में अधिक्तम तापबान 49 डिग्री रहेगा और गरत चमक के संग बारिश हो सकती है एहमदाबाद में अधिक्तम तापमान 49 डिग्री रहेगा और बादल छाए रहेंगे और अब जाते जाते आपके लिए ये हैं आज के विचार स्ट्रेश्ट व्यक्ती वही बन सकता है जो दुख और चुनोतियों को इश्वर की आज्या मान कर उसे स्वीकार करके आगे बढ़ता है आज की मॉर्निंग न्यूस ब्रीफ में इतना ही मुझे दीजे इजाज़त कल फिर मिलेंगे आपका दिन शुब हो